CTET 2022 तो ये वीडियो CTET के स्टूडेंट, CTET के जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए डेडिकेटेड है। जो भी बच्चे CTET परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं 2022 के अंदर, उनके लिए डेडिकेटेड है। आपका क्या Syllabus है, नोटिफिकेशन कब आएगा, एग्जाम क्या होगा, Syllabus में मैं यहाँ एसएसटी के जो कैंडिडेट होते हैं, CTET SST paper 2 जो देते हैं, उनका क्या Syllabus है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। और आपको पता ही है आपका जो नोटिफिकेशन है वो हाल फिलहाल 10 से 15 दिनों के अंदर आ ही जाएगा। तो कैसे आप 90 डेज़ के अंदर, कैसे आप 90 डेज़ के अंदर CTET को प्रिपेयर करें, इस एग्ज़ाम के लिए प्रिपेयर करें और कैसे उसको क्रैक करें। सबसे ज़्यादा ज़रूरी बात, किसी भी हम एग्ज़ाम को देते हैं तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी हमारे लिए ये होता है कि हमने क्या पढ़ना है और क्या नहीं पढ़ना। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर हम किसी एग्ज़ाम को क्रैक करना चाहते हैं और तो हमें ज़रूरी पता होना चाहिए कि हमने क्या नहीं पढ़ना, क्या पढ़ना है, इससे ज़्यादा ज़रूरी है क्या नहीं पढ़ना आपने, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ये चीज़। तो इन सभी के बारे में जो भी पॉइंट्स मैंने आपको बताए हैं इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे। एंड यस, दिसंबर 2022 की जो आपकी परीक्षा है CTET की, ये इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है, इस बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को Subscribe करना ना भूलें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। SST paper 2 का Syllabus जो आप स्क्रीन पे देख सकते हैं, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है child development and pedagogy 30 marks की है आपकी, लैंग्वेज 130 की है, लैंग्वेज 2 भी 30 की है, और आपका जो मेन सब्जेक्ट है सोशल साइंस यानी कि सोशल स्टडीज़, सामाजिक विज्ञान, सामाजिक अध्ययन, ये आपका है 60 मार्क्स का। तो सबसे ज़्यादा जो है आपका मेन सब्जेक्ट आपका 60 मार्क्स का है। तो अगर आपको CTET paper 2 अपना क्वालिफाई करना है तो आप बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है कि आपका जो मेन सब्जेक्ट है उस पर आप अपनी कमांड बनाएं, उसकी नॉलेज को आप ज़्यादा गेन करें, उसको डेप्थ में पढ़ें। जो भी चीज़ें आप इसके रिगार्डिंग पढ़ेंगे ये आगे मैं आपको बताऊंगी। ये वैसे तो ये देखो सभी को पता होगा, ठीक है, ये चीज़ें सभी को पता होंगी कि इतने इतने मार्क्स की आएंगी, लेकिन इस बार जो परीक्षा होने जा रही है CTET दिसंबर 2022 के अंदर, इसमें बहुत सारे कैंडिडेट्स ऐसे होंगे जिन्होंने अभी-अभी बीएड या फिर डीएल, आपका डीएलएड है, बीएड है या बीएलएड है, इसमें एडमिशन लिया होगा। क्योंकि आप सभी जानते ही हैं कि नोटिफ-, एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, एक नोटिस जारी किया गया था, जिसके अंतर्गत जो भी कैंडिडेट्स आप ये आपका जो कोर्स होता है उसमें एडमिशन लिया है वो सभी जो है CTET की परीक्षा दे सकते हैं, ठीक है। तो इस बार जो कैंडिडेट्स हैं वो बहुत ज़्यादा होने वाले हैं, आपके एग्ज़ाम का लेवल भी थोड़ा बढ़ने वाला है। आप सभी जानते हैं क्योंकि इसका जो वैलिडेशन है आपके CTET का, वो इन्होंने आपका लाइफ टाइम कर दिया है, है ना, लाइफ टाइम कर दिया है। पहले आपका 7 इयर्स हुआ करता था, अब लाइफ टाइम हो गया। तो ऑब्वियसली चीज़ें जो हैं वो थोड़ी सी मुश्किल होंगी और जो, जो एग्ज़ाम आपका पेपर का नेचर है वो भी काफ़ी चेंज होगा।
तो सोशल साइंस का जो आपका, आपके ये सिक्सटी मार्क्स है, इनको आप कैसे कवर करेंगे, इसमें हाई स्कोर कैसे करेंगे, क्या क्या चीज़ें आपने पढ़नी है। तो आपका history, geography, social and political life and pedagogy issue, ये सारी चीज़ें आपने कवर करनी है। कहाँ से आप कवर करेंगे इन चीज़ों को? अगर आपने ये चीज़ें कवर कर ली जो मैं आगे इसमें बताऊंगी, तो आपको CTET पास करने से कोई नहीं रोक सकता। तो देख लेते हैं एक बार कि किन चीज़ों को आपने पढ़ना है। तो CTET paper two pass करने के लिए आपको पढ़नी है N C E R T six to eighth class. Yes, six to eighth class N C E R T. आपने बहुत बार सुना होगा कि एन सी ई आर टी पढ़ो, एन सी ई आर टी पढ़ो, एन सी ई आर टी पढ़ो। तो मैं आपको बता दूं, जितने भी गवर्नमेंट एग्जाम होते हैं, ठीक है, मैं ऑल ओवर इंडिया की बात कर रही हूँ वैसे तो, बट फिर भी हम दिल्ली के अंदर इस पेपर को दे रहे हैं। तो आप जितने भी एग्ज़ाम देते हैं, आ, आप इसके बाद डी ट्रिपल एस बी का एग्ज़ाम देंगे ना, उसमें भी जो क्वेश्चंस हैं वो एन सी ई आर टी से डायरेक्ट पूछे जाते हैं। अभी तो आप CTET दे रहे हैं ना, CTET के बाद डी ट्रिपल एस बी का भी आप एग्जाम देंगे, एस एस टी का, अगर आप पेपर टू की तैयारी कर रहे हैं एस एस टी, ठीक है, तो वहाँ पे भी जो क्वेश्चंस हैं वो एस ये एन सी ई आर टी से ही पूछे जाते हैं। हमेशा बेस लाइन जो बनाया जाता है वो एन सी ई आर टी की बुक्स को बनाया जाता है, इसलिए CTET में जो सबसे ज़्यादा सवाल पूछे जाते हैं वो आपके N C E R T line to line questions होते हैं, ठीक है। तो आपने एन सी ई आर टी cover करनी है सिक्स टू एट्थ क्लास की, अच्छे से पढ़नी है, अच्छे से रीड करनी है। कैसे आप करेंगे मैं आगे आपको बताऊंगी। इसके अलावा आपने पढ़ने हैं प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर, उनको सॉल्व करना है जो प्रीवियस ईयर के हैं, खासकर आपके लास्ट फाइव इयर्स के, लास्ट पाँच सालों के जो आपके पेपर्स हैं आपने उनको करना है। इसके अलावा आप क्या करेंगे, इसके अलावा आपने पैडागॉजी के लिए आप पैडागॉजी क्लास में यहाँ पे डाल दूंगी, वो आप देख लेंगे। पैडागॉजी इतनी मुश्किल नहीं होती, काफ़ी आसान एप्लीकेबल होती है, वो आप कर लेंगे। इसके अलावा आपने एन ई पी ट्वेंटी ट्वेंटी करनी है, न्यू है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, काफ़ी सारी चीज़ें बदली हैं, तो ये अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है। तो अगर आपने इतना ये कवर कर लिया, अगर आपने अपने एसएसटी पेपर टू के लिए इन चीज़ों को कवर कर लिया, तो डेफिनेटली आपके सिक्सटी में से फिफ्टी प्लस या फिफ्टी फाइव प्लस अगर आप अच्छे से कर लेंगे तो आपके डेफिनेटली आ जाएंगे। ये चीज़ें मैं आपको एक्सपीरियंस के साथ बता रही हूँ, ऐसे हवा में बातें नहीं कर रही हूँ बिल्कुल भी, ठीक है। अगर आप CTET के साथ साथ आगे डी ट्रिपल, क्योंकि CTET आप पास करेंगे पहले, आगे फिर आपका डी ट्रिपल एस बी, ठीक है, डी ट्रिपल एस बी का पेपर देंगे या आप के वी का देंगे या एन वी एस का देंगे, किसी का भी देंगे, देंगे तो टीचिंग का ही ना, अगर CTET आप पास कर रहे हैं तो, ठीक है। तो उन चीज़ उनके लिए भी आपकी जो एन सी ई आर टी है ना, यहीं से आपके प्रश्न बनते हैं। तो अच्छा है कि आप अभी से जो है अपनी एन सी ई आर टी को कवर करिए, और यहाँ पे आपने सिर्फ सिक्स टू एट के लिए करनी है। कैसे करेंगे आगे आगे डिस्कस करते हैं। तो अगर आपका नोटिफिकेशन अभी आ जाता है हाल फिलहाल के अंदर, क्योंकि पूरी उम्मीद है कि आने वाले पंद्रह दिनों के अंदर सितंबर एंड या फिर आपका अक्टूबर स्टार्टिंग, है ना, या फिर आपका अक्टूबर स्टार्टिंग, इन डेज़ के अंदर आपका डेफिनेटली जो है CTET का नोटिफिकेशन आपको देखने को मिलेगा। ये बिल्कुल पक्का है अगर आपका दिसंबर में एग्ज़ाम होगा तो, ठीक है। जैसे कि पहले नोटिस में आप मान लीजिए अगर आपका अक्टूबर स्टार्टिंग में भी आता है और पूरा महीना आप जो है अक्टूबर फर्स्ट से आपके थर्टी अक्टूबर तक आप फॉर्म फिल करते हैं, तो डेफिनेटली आपकी जो परीक्षा है वो दिसंबर 2022 के अंदर देखने को मिल सकती है। बहुत ज़्यादा लेट होगा तो जनवरी 2023 तक पहुंच जाएगी, इससे ज़्यादा डिले नहीं होगी, ठीक है। तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है ये चीज़ें। तो अपनी प्रिपरेशन को बेस्ट बनाने के लिए आपने सिक्स टू एट्थ क्लास तक की एनसीईआरटी को तो पढ़ना ही पढ़ना है। इसके साथ साथ मैं CTET SST paper two के लिए सीरीज़ जो मैं शुरू ऑलरेडी कर चुकी हूँ उसको मैं कंटिन्यू करूँगी, जिसमें आपकी क्लास एट्थ तक की जो भी एनसीईआरटी यानी कि सिक्स टू एट्थ क्लास तक की जो एनसीईआरटी है सभी सब्जेक्ट्स की, उसमें मैं आपको वो चीज़ें कवर करवाऊँगी। मैं पहले से ही कुछ क्लासेस डाल चुकी हूँ, अगर आप एक बार वो क्लासेस देख लीजिए आपको क्वेश्चंस का नेचर पता चल जाएगा कि अब किस तरह के क्वेश्चंस आते हैं। जो बच्चे बिल्कुल नए हैं खासकर वो ज़रूर देख लें, ठीक है। आप ये डायरेक्ट जो पहले डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाते थे, अब जो है चीज़ों चीज़ें बदल चुकी हैं, अब क्वेश्चंस का नेचर जो है वो बदल चुका है और आगे आने वाले टाइम में चीज़ें थोड़ी और बदलेंगी, ठीक है। तो आपको उसी तरह के प्रश्न जो हैं वो उस सीरीज़ में आपको देखने को मिलेंगे। डायरेक्ट सवाल ना होकर आपके एनसीईआरटी से ही क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, जिससे आपकी एक अच्छी खासी प्रैक्टिस हो जाएगी और आगे जब आपका पेपर होगा तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली। इसके साथ साथ प्रीवियस ईयर्स के जो क्वेश्चन पेपर हैं उनकी प्रैक्टिस मैं करवाऊंगी यहाँ पर, ठीक है। जो भी क्वेश्चन पेपर्स होंगे उनको आपको यहाँ पे सॉल्व करवा के जो भी प्रैक्टिस होगी। देखो मैं यहाँ पे एक चीज़ आपको कहना चाहती हूँ, कभी भी पहले आपने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस को प्रैक्टिस नहीं करना, क्योंकि मान लीजिए आप कोई चैप्टर कोई चैप्टर है, कोई एक यहाँ पे कुछ स्टोरी है या कोई चैप्टर है और लास्ट में उसके क्या हैं क्वेश्चंस हैं, तो अगर आप इस स्टोरी को पढ़ने से पहले ही इन क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो आपका जो आपका जो कॉन्फिडेंस है वो पहले ही डाउन हो जाएगा, है ना, कि मुझे तो इसमें ये भी नहीं आता, ये भी नहीं आता, ये भी नहीं आता। लेकिन अगर पहले आप इस स्टोरी को रीड करेंगे उसके बाद आप क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो आपको काफ़ी कॉन्फिडेंस आएगा, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा चीज़ें जो हैं आप समझ पाएंगे और उनको हल कर पाएंगे, उनका जवाब आपको पता होगा, ठीक है। इसलिए मैं बार बार बोल रही हूँ, पहले आप एनसीईआरटी पढ़िए, एनसीईआरटी पढ़ेंगे उसके बाद साथ में चीज़ों को क्वेश्चंस को सॉल्व करेंगे तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस आएगा, आपको चीज़ें याद होंगी और बेटर होंगी जब भी आप पेपर देंगे, उसके लिए आपकी एक अच्छी प्रिपरेशन हो पाएगी। ओके, और उसके अलावा आपकी पैडागोजी क्लास है, इसके लिए आप बिल्कुल टेंशन ना लें, पैडागोजी इतनी मुश्किल नहीं आती है, काफ़ी एप्लीकेबल होती है, आसान होती है, ठीक है। तो इसके लिए भी मैं कुछ क्लासेस बाद में डाल दूँगी, तो ये आप हो जाएगा आपका, ठीक है।
तो सबसे पहले एक चीज़ और है यहाँ पे, देखिए आप सभी को पता होगा, अगर आप किसी भी कोचिंग सेंटर में जाते हैं या फिर कहीं से ऑनलाइन क्लास ले रहे हैं या फिर कहीं से भी आप गाइडेंस आपको मिल रही है, तो आप सभी को पता होगा कि आपने सिक्स टू एट तक की एनसीईआरटी को पढ़ना है, ठीक है। लेकिन आप बार बार ये चीज़ें सुन रहे हैं, लेकिन आप इस चीज़ को एप्लीकेबल कीजिए। जब तक आप इसको एप्लीकेबल नहीं करेंगे, जब तक इन्हें पढ़ेंगे नहीं, तो कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। ये आप बिल्कुल सुन लीजिए, आपको ये बात हो सकता है बुरी लगे, लेकिन ये बिल्कुल सच है कि अगर जब तक आप इन किताबों को नहीं पढ़ेंगे तब तक आपकी गाड़ी आगे नहीं बढ़ेगी। क्यों? क्योंकि कोई भी ऐसी किताबें नहीं हैं, कोई भी ऐसी बुक नहीं है जो एनसीईआरटी को रिप्लेस कर सके, खासकर CTET के लिए। तो ये कोई आप ऐसी किताब मत ढूंढिए कि जिसमें मैं एक बुक एक बुक खरीदूं, एक बुक पढ़ूं और उससे मेरा जो है CTET पास हो जाए। तो जी नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला, ठीक है। तो इसलिए आप जो है एनसीईआरटी को पढ़िए, अच्छे से पढ़िए, क्वेश्चंस लगाइए, सीरीज़ कोई भी क्वेश्चंस जो है सेट होते हैं उनको सॉल्व कीजिए, तभी जो है आप इसको इसके लिए एक अच्छी प्रिपरेशन कर पाएंगे, ठीक है। बाकी जो भी मेरी क्लासेस होंगी वो बिल्कुल फ्री हैं, कोई उनका कोई चार्ज वगैरह, कोई कॉस्ट वगैरह नहीं है। तो मैं बार बार आपसे ये भी कह रही थी कि ये वाली जो परीक्षा है आपकी दिसंबर 2022 की, ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो क्यों इंपॉर्टेंट है जान लीजिए आप एक बार, ये इतनी इंपॉर्टेंट क्यों है। मैंने लिखा था बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसका रीज़न ये है कि आप सभी जानते होंगे कि दिल्ली के अंदर जो दिल्ली के बच्चे हैं, और स्टेट की भी मैं बात कर रही हूँ, ठीक है, बट दिल्ली के अंदर आप DSSSB के द्वारा वैकेंसी आउट होने वाली है, है ना। आप सभी को पता होगा कि DSSSB जो है वो PGT की वैकेंसी तो निकाल चुका है, जिसमें काफ़ी कुछ पोस्टें हैं, कुछ TGT और PGT और PRT NTT वगैरह के भी आपकी वैकेंसी आएंगी। तो मान लीजिए आपका दिसंबर में एग्ज़ाम हो जाता है और आपका जनवरी में रिज़ल्ट आ जाता है, ओके, आपका जो है दिसंबर में एग्ज़ाम हो जाता है और जैन के अंदर आपका रिज़ल्ट आ जाता है। तो अगर आपने पास कर लिया, आपका CTET होगा पास, तो किसके लिए आप एलिजिबल होंगे? आप अपनी कमिंग जो वैकेंसीज़ हैं, आने वाली वैकेंसीज़ हैं, उनके लिए आप क्या होंगे? एलिजिबल होंगे, है ना। उनके लिए आप क्या होंगे? आप उन पेपर को दे पाएंगे, आप एज आ कैंडिडेट, यानी कि आप जो है उन पेपर को फिल कर पाएंगे, अपने एग्ज़ाम की तैयारी कर पाएंगे और उसमें आप बैठ पाएंगे, ठीक है। तो इसलिए जो है CTET 2022 आपका दिसंबर का पेपर बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप टीचर बनना चाहते हैं और फ्यूचर में जॉब पाना चाहते हैं तो बजाय इसके कि आप एक दो सालों को और वेट करें, ठीक है, तो इस पेपर को अगर आप पास कर लेंगे दिसंबर वाले को, तो हो सकता है कि जो नेक्स्ट वैकेंसी आए उसमें इतना टाइम लग जाए, क्योंकि अभी एक दो महीने के अंदर तो कोई चांस लग नहीं रहे कि उसका नोटिफिकेशन आएगा, ओके, क्योंकि जब तक रिक्रूटमेंट कंप्लीट नहीं हो जाती नोटिफिकेशन आने के काफ़ी कम चांसेस हैं।
ओके, तो हो सकता है कि थोड़ा लेट आए, थोड़ा डिले हो, है ना। तो आप जो है अगर आप इस पेपर को पास कर जाएंगे तो DSSSB की वैकेंसीज जो आएंगी, अच्छी खासी वैकेंसी आने वाली है, उसमें आप उनको देने के लिए एलिजिबल होंगे और हो सकता है आपकी नेक्स्ट ईयर ही जॉब लग जाए। ठीक है, अगर वो पेपर भी आप पास कर लेते तो आपकी जॉब भी लग सकती है। तो इसलिए मैं आपसे बार बार कह रही हूँ, अच्छी तैयारी कीजिए, अच्छे से चीज़ों को पढ़िए, चीज़ों को समझिए और अपने फ्यूचर को आगे बढ़ाइए। ठीक है, तो बाकी आप जो है अगर CTET प्रिपेयर करना चाहते हैं SST paper 2 के लिए, तो आप इस सीरीज़ को जो है आप चैनल को सब्सक्राइब करके सीरीज़ को ज्वाइन करना कुछ नहीं है, सिंपली मैं अपने चैनल पे ये चीज़ें डालूंगी और आपने सिर्फ उनको देखना है, उनकी प्रैक्टिस करनी है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करना ना भूलें, शेयर कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। Stay tune, bye bye.